नमस्कार दोस्तों आप सबी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है तोस्तों आज इस वीडियो में हम यूपी एसाई रिजल्ट को लेका एक और न्यू अपडेट जो सामने आई हैं वो आप सबी के साथ शेयर करना चाहते हैं वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नई हैं तो किसी भी गवर्मेंट जोब से लेटेट कोई भी लेटेस अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही आप हमें तेलिग चैनल पर भी जोइन कर सकते हैं जिसका की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो हमने बताया था कि मार्च में आ जाएगा तो दोस्तो उसकी पॉसिलिटी बिल्कुल खतम हो चुकी है क्योंकि दोस्तो पहले जो बेवागते इन्फॉमिशन आ रही थी अपडेट की मताबिक आपका रिजल्ट मार्च में ही आना था लेकिन दोस्तो प्रोसेस में कुछ और जो चल रही है डिले क्योंकि दोस्तो जो उन्होंने आंसर की पर आपटेशन मागी थे क्वेरी मागी थी जिन बच्चों ने क्वेरी बेजी हैं तो शायद उनका रिजल्ट दोबारा आएगा या फिर दोस्तो हो सकता है कि जो इसकी आंसर की है फाइनल आंसर की वह भी अभी आ सकती है उसके बाद आपका रिजल्ट आएगा पहले फाइनल आंसर कियागी फिर रिजल्ट आएगा या फिर जिन बचों ने कोईरी सेंड की थी उनकी रिजल्ट दोबार आएगा फिर आपका फाइनल रिजल्ट आएगा तो दोस्तों अभी उमीद यही है कि इन सारे प्रोसेस में शायद आपके 10-15 दिन ओल लगें लेकिन उमीद है बेवा की तरफ से यही इंफोर्मेशन आ रही है कि पूरे अप्टेट्स और मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आपका जो रिजल्ट है वो एपरेल में आ जाएगा और दोस्तों आपका जो फिजिकल है उसक माई तक उसके बाद ही आपका डॉकिमेंट वेरिफिकेशन हो जाएंगे तो दोस्तों आप जो अपनी रनिंग की त्यारी कर रहे थे वो प्लीज आप अपनी माई के कोर्डिंग करें आप बिल्कुल भी उसमें अपने आपको डीला ना चोड़ाएं क्योंकि रिजल्ट अपरेल में 15 अपरेल तक किसी वी दिन जारी हो सकता है वो प्रोसेस में लगे हुए हैं तो दोस्तों आप अपने फिजिकल को बिल्कुल भी डीला ना चोड़ाएं अपनी हैल पर पूरा फोकस करें और अपने फिजिकल की पूरी जोर्शित त्यारे करें क्योंकि दोस्तों फिजिकल पर ही आपका पूरा सेलेक्शन डिपेंड करेगा तो दोस्तों इस वीडियो में इतना है अगर इंफोमेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें साथ ही जैसे ही रिजल्ट आता है हम आपको तुरंट अपडेट कर देंगे उसके लिए आप हमारे साथ जु झाल Johnson